kanyakumariలో రామాయణ దర్శనం ఎగ్జిబిషన్ను ప్రారంభించారు ప్రధాని modi. వివేకానంద కేంద్రంలోని భరతమాత సదనంలో ప్రస్తుతం modi మాట్లాడుతున్నారు. లైవ్లో చూద్దాం.
जिसकी कोई उम्मीद तक नहीं कर रहा था। कठिनाइयों के जिस समंदर को हनुमान जी ने पार किया था, वो कोई सोच भी नहीं सकता था। और इसलिए भाइयों बहनों, हम भी जब सबका साथ सबका विकास ये गाइडिंग प्रिंसिपल पर चल रहे हैं, चाहे गरीब से गरीब व्यक्ति के लिए जनधन योजना के जरिए गरीबों को बैंकिंग व्यवस्था से साथ जोड़ा जाए। आज गरीब के पास एक व्यवस्था कर करके हमने आगे बढ़ने का प्रयास किया था और इसलिए बीमा कराने का विकल्प है। किसानों को इसका लाभ मिला है। किसानों को सबसे कम प्रीमियम पर फसल बीमा योजना दी गई है। बेटियों को बचाने के लिए, उन्हें पढ़ाने के लिए अभियान चला रहे हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। गर्भवती महिलाओं को आर्थिक मदद के लिए देशव्यापी योजना बनाई गई है। 5 करोड़ परिवार जो लकड़ी का चूल्हा जला करके माताएं खाना पकाती थी और एक दिन में 400 सिगरेट का धुआं खाना पकाने से लकड़ी के चूल्हे से उन मां के शरीर में जाता था। उन माताओं को अच्छा स्वास्थ्य मिले, प्राथमिक सुविधा मिले। 5 करोड़ परिवारों में गैस सिलेंडर के कनेक्शन का बीड़ा उठाया और 1.5 करोड़ दे चुके हैं। दलित, पीड़ित, शोषित, वंचित की सेवा, यही तो जन सेवा ही प्रभु सेवा का मंत्र देती है। हमारे देश के दलित नौजवानों को stand up India, startup India के जरिए एम्पावर किया जा रहा है। छोटे कारोबारियों को कम ब्याज पर कर्ज मिल सके इसलिए मुद्रा योजना चलाई गई है। गरीब से गरीब तभी, गरीब की गरीबी तब दूर होगी जब हम उस गरीब को एम्पावर करेंगे, जब हमारा गरीब सशक्त होगा। और मुझे विश्वास है कि एक बार गरीब सशक्त होगा तो स्वयं गरीबी को परास्त करके रहेगा और गरीबी से मुक्ति का वो आनंद लेगा और एक नई ताकत के साथ वो आगे बढ़ेगा। रामायण में जब भगवान राम और भरत के बीच शासन को लेकर के संवाद हो रहा था, तब भगवान राम ने भरत से कहा था, कच्चिद अर्थम विनिश्चित लघु मूलम महाउद्यम क्षिप्रम आरभ से कर्तम न दीर्घ यशी राघव।
राम जी भरत को कहते हैं, हे भरत, ऐसी योजनाएं लागू करो जिनसे कम से कम व्यय में ज्यादा से ज्यादा लोगों का फायदा हो। राम जी ने भरत से यह भी कहा कि इन योजनाओं को लागू करने में बिल्कुल भी देरी न की जाए। इसी संवाद के समय राम जी आगे उनको कहते हैं, भरत को एक और बात बताए और सतर्क करते हैं। वो कहते हैं, आयः ते विपुलः कच्चित कच्चित अल्पतरो व्ययः अपात्रेषु न ते कच्चित कोशो गच्छति राघव। यानी भारत इस बात भ-, यानी भरत इस बात का ध्यान रखना कि आय ज्यादा हो और खर्च कम हो। वो इस बात की भी हिदायत देते हैं कि अपात्रों यानी कि अनडिजर्विंग को राजकोष का फायदा नहीं मिलना चाहिए। ये सुचिता का मंत्र राम जी ने दिया था। अपात्रों से सरकारी खजाने को बचाने का भी सरकार की कार्य संस्कृति का हिस्सा है। आपने देखा होगा, हम लोग आधार कार्ड से लिंक करके बैंक अकाउंट से सीधे आर्थिक सहायता ट्रांसफर करना, फर्जी राशन कार्ड वालों को हटाना, फर्जी गैस के कनेक्शन वालों को हटाना, फर्जी टीचरों को हटाना, दूसरों का अधिकार छीनने वालों को हटाना, ये सब इस सरकार ने मिशन मोड में लिया है। भाइयों बहनों, आज ही भारत माता सदन में पंचलौह से बनी मां भारती की प्रतिमा का अनावरण भी हो रहा है। मां भारती के इस प्रतीक का लोकार्पण सौभाग्य की बात है। जो भी व्यक्तिगण इस विशेष यज्ञ में जुटे थे, उन सभी।